पलकें झुकी है, साँसें रुकी है, कोई हमें पुकारे।
अनजानी राह थामे है बाएं हम ही नहीं हमारे। ओ यारा,
क्या दिल ने कहा, क्या तुमने सुना?
Hey guys, welcome to back my new video. तो आज की इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो कैसे एडिट किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूँ आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल technical ghannu में। और हाँ दोस्तों, अगर आप अभी तक मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहाँ पर बात करता ही रहता हूँ और जो मटेरियल आपके पास नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster है। तो वो आप लोग को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा न्यू प्रोजेक्ट का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नाइन बाई सिक्सटीन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और क्रिएट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और ब्लैक कलर के बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद बैकग्राउंड इमेज पर क्लिक करके सबसे पहले आप लोग को बैकग्राउंड इमेज की ड्यूरेशन को बढ़ा लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को इसके ड्यूरेशन को तत्काल 15 सेकंड तक बढ़ाना है। उसके बाद आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद पूरे शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Lyrics Template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले Lyrics Template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को नीचे चलाना है इसके स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके एक्सट्रैक्ट ऑडियो वाले ऑप्शन पर और इस पर एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल आप लोग को फिर से एक बार बैक चलाना है। बैक आने के बाद आप अपना स्टेटस वीडियो में जितनी देर तक लिरिक्स को चलाना चाहते हो, रखना चाहते हो, उतनी देर तक यहाँ पर आप अपने मनपसंद के हिसाब से लिरिक्स को रख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस Lyrics Template वीडियो को तत्काल कुछ इतना देर तक रख लेता हूँ। आप जितने देर तक, जितना देर तक भी रखना चाहो उतनी देर पर आप लोग को चले जाना है और Lyrics Template वीडियो पर क्लिक करके ट्रिम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ट्रिम राइट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद सामने सामने आप लोग को बैकग्राउंड इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ पर भी आप लोग को ट्रिम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ट्रिम राइट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद यहाँ से आप लोग को सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और एडिटिंग पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को ऊपर में रख लेना है थ्री पर।
और उससे नीचे में यहाँ पर आप लोग को रख लेना है फिल स्क्रीन वाला ऑप्शन पर, यहाँ पर बीच वाले ऑप्शन पर। उसके बाद सिंपल आप लोग को ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस वीडियो में अपना जिन जिन फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उन सभी फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल छः फोटो को सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप अपना जितने भी फोटो को इससे आगे सेट करना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो, उन सभी फोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद यहाँ से आप लोग को सबसे पहले इसके जूम को दोनों उंगली से खींच करके थोड़ा सा कम कर लेना है, थोड़ा सा कम। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले वाले फोटो पर आप लोग को क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप लोग को चले आना है अपने फोटो के विग्नेट वाला ऑप्शन पर और विग्नेट को ऑन कर देना है। अगर आपका फोटो अच्छे तरीके से स्क्रीन में एडजस्ट ना हो तो फोटो के पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके यहाँ पर आप लोग को अपने फोटो को जूम करके पूरे अच्छे तरीके से स्क्रीन में एडजस्ट कर लेना है पूरे बीच में। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। फिर से बैक चलाना है, उससे अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। इसी प्रकार से दोस्तों इससे आगे आप जितने भी फोटो को ऐड किए होंगे सारे फोटो के विग्नेट को आप लोग को ऑन कर देना है और जो वाला फोटो स्क्रीन में अच्छे तरीके से एडजस्ट ना हो उस वाले फोटो के पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके यहाँ पर आप लोग को अपने फोटो को पूरे अच्छे तरीके से स्क्रीन में बीच में एडजस्ट कर लेना है कुछ इस प्रकार से। सारे फोटो के विग्नेट को आप लोग को ऑन कर देना है और जो फोटो स्क्रीन में अच्छे तरीके से एडजस्ट ना हो उस वाले फोटो के पेन पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके अपने फोटो को पूरे अच्छे तरीके से स्क्रीन में जूम करके एडजस्ट कर लेना है पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। और, और दोस्तों यहाँ पर मैं इस डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर रहा हूँ। तो अगर आपके kinemaster में ये डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट नहीं है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को बता दूंगा कि कैसे आप लोग भी अपने kinemaster में इस डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को डाउनलोड करके ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप लोग को इस डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आप लोग को किसी भी एक इफेक्ट को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आप लोग को इसके कलर पर क्लिक करना है और आप जो भी कलर को यहाँ पर रखना चाहो उस कलर को अपने मनपसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो, रख सकते हो। उसके बाद आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। सही करने के बाद फिर से बैक आना है और बैक आने के बाद दोस्तों आप लोग को दूसरे वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर भी आप लोग को डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है और किसी भी एक इफेक्ट को ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर भी आप लोग को इसके भी कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जो भी कलर को आप रखना चाहो उस कलर को रख लेना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद ऊपर वाले कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर भी आप जो भी कलर को रखना चाहो उस कलर को रख सकते हो अपने मनपसंद के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से आप लोग को अगले वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर भी आप लोग को डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है और जो नंबर वाला इफेक्ट आपको पसंद आए उस नंबर वाले इफेक्ट को ऐड कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को इसके भी कलर पर क्लिक कर लेना है। जो भी कलर आपको पसंद आए उस नंबर वाले कलर को, उस कलर को यहाँ पर आप लोग को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद ऊपर से बैक चलाना है और, और बैक आने के बाद दोस्तों आप लोग को इससे अगले वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके इसके भी डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक कर लेना है और जो नंबर वाला इफेक्ट आपको पसंद आए उस नंबर वाले इफेक्ट को ऐड कर लेना है। इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने स्टेटस वीडियो में जितने भी आपके स्टेटस वीडियो में प्लस वाले आइकन होंगे सारे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को सारे आ, सारे में डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है और जो नंबर वाला इफेक्ट आपको पसंद आए उस नंबर वाले इफेक्ट को ऐड कर लेना है। कलर में आपको जो कलर पसंद आए उस कलर को यहाँ पर आप लोग को ऐड कर लेना है। तो सारे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके सारे प्लस वाले आइकन में आप लोग को डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर लेना है पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को पूरे शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Lighting Template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाला Lighting Template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इसके मिक्सर वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, इस पर टैप करके इसके साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको जीरो पर रख लेना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा तो स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उस Lighting Template वीडियो का ड्यूरेशन थोड़ा सा कम है तो सिंपली आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है। वीडियो यहाँ पर इस Lighting Template वीडियो का एक डुप्लीकेट बना लेना है और डुप्लीकेट बनाने के बाद दोस्तों आप लोग को Lighting Template वीडियो के लास्ट में चलाना है। लास्ट में आने के बाद ऊपर से बैक आना है और बैक आने के बाद दोस्तों एक वाले Lighting Template वीडियो को खींच करके इससे आगे यहाँ पर आप लोग को रख लेना है। इससे आगे फर्स्ट नंबर वाले Lighting Template वीडियो के आगे यहाँ पर, यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को पूरे शुरुआत में आ जाना है, फिर से लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक White Border image को ऐड कर रहा हूँ तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले White Border image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इसके भी स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, इस पर टैप करके इसको भी पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को इस White Border image की ड्यूरेशन को खींच करके पूरे लास्ट तक कर देना है, पूरे लास्ट तक जितनी देर तक आपके स्टेटस वीडियो का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को नीचे चलाना है इसके भी ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन पर और यहाँ पर भी आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा तो स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोग को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
पलकें झुकी है, साँसें रुकी है, कोई हमें पुकारे।
अनजानी राह थामे है बाएं हम ही नहीं हमारे।
यारा।
क्या दिल ने कहा, क्या तूने सुना?
तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा कम देर तक का स्टेटस वीडियो बना करके आप लोग को दिखाया हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने photo के साथ या फिर किसी के photo के साथ इसी प्रकार से ज़्यादा देर तक का भी स्टेटस वीडियो बना सकते हो। और उस स्टेटस वीडियो में आप जिस भी Lyrics Template Video को ऐड करना चाहो, सेट करना चाहो, उस Lyrics Template Video उस गाने को अपने मनपसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो, सेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाला आइकन पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर क्वालिटी में आप लोग को सात सौ बीस पी या फिर नहीं तो एक हज़ार अस्सी पी को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में थर्टी को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर आप लोग को अपने हिसाब से रख लेना है और सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर वेट करने के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि कैसे आप लोग भी अपने kinemaster में इस डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को डाउनलोड करके ऐड कर सकते हो। तो इस वाले इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन के डाटा को ऑन कर लेना है। उसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को बॉक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा वेट कर लेना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद आप लोग के सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सबसे नीचे में वाइब वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग को वाइब वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा नीचे चलाना है और थोड़ा सा नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को ये डायनामिक स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग को इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग इस वाले इफेक्ट को डाउनलोड कर लीजिएगा।
तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूं। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको एडिटिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। तो दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।